मोवी की शुरुवात में हम साउथ अफरिका के एक घने जंगल को देखते हैं जहांपर दो फोरिस्ट आफिसर नदी के किनारे अपनी छोटी सी बोट से पेटोलिंग कर रहे थे इनके नाम थे गैबी और विंस्टन विंस्टन इस नाव को चला रहा था और गैबी ड्रोन से जंगल में नज़र रखे हुए थी गेबी उस ड्रोन को और घने जंगल में ले जा रही थी जहाँ पर उसे एक अजिब से प्रचही नजर आती है जो किसी इनसान की थी और वो गेबी के ड्रोन को तोड़ देती है फिर गेबी विंस्टन से उस ड्रोन को ढूनने जाने को कह रही थी लेकिन उसे आगे जंगल के केमरास चेक करने थे इसलिए वो गेबी को अकेले जंगल में छोड़ कर खुद आगे निकलने वाला था और गेबी उसे कहती है कि वो उसे लोटते समय वापस ले जाए जिसके बाद में विंस्टन वहाँ से आगे चला जाता है और हम देखने के दो जंगली लोग ड्रोन को अपनी पीट पर उठा कर कहीं पर ले जा रहे थे और फिर वे जंगल में ही जानवरों को पकड़ने के लिए लकडियों से ट्रेप लगाते हैं वे जंगल के केमरास को मिट्टी से ढग देते हैं ताकि उनकी एक्टिविटीज केमरा में रिकॉर्ड ना हो और जब इंस्टन केमरा चेक करता है तो उसे केमरा पर मिट्टी मुझूद मिलती है अब ये दोनों जंगली लोग जंगल में कुछ खाने के लिए कीड़ा पकड़ते हैं और अपने पास से एक मश्रूम निकाल कर उसके पोर्स को सब दूर फैला देते हैं और खुद अपनी नाग बंद कर लेते हैं ताकि उनकी नाग में मश्रूम के पोर्स ना गुसे काम नहीं कर रहा था गैबी को जंगलों में किसी की होने का एहसास हो रहा था और वो घपरा कर जल्दी जल्दी चलती है और उसका पेर उसी ट्रेप में फस जाता है जो उन दोनों जंगली आदमियों ने लगाया था इस ट्रेप से एक नुकीली लकडी सीधा गेबी के पेर में आकर धस जाती है और वो पूरी उसके पेर के आरपार हो गई थी गेबी जोर से चिलाती है और विंस्टन को मदद के लिए बुलाती है लेकिन रेडियो फोन ठीक से काम नहीं कर रहा था फिर गेबी जैसे तेसे उस लकडी को अपने पेर से खिषती है तो उसकी इतनी भयानेक चीख निगलती है जोकि विंस्टन दक बहुत जाती है और विंस्टन तूरंत गेबी के और आगे बढ़ता है फिर धीरे धीरे अधेरा हो रहा था और गेबी जैसे तेसे आगे बढ़ उसे लाल रोशनी दिखाई पड़ती है जिसके पीछे पीछे वो एक लकडी के पुराने घर में जाब पूछती है जोकी खाली था और वहीं अंदर थोड़ा आरम करने के लिए रुकती है चूकि गेबी के पेर का घाओ बहुत ज्यादा बड़ा था और फिर गेबी की ऐसे लग चुकी थी और वो एक सपना देखती है जिसमें उसके हाथ से कुछ बाहर आ रहा था कि तभी वहां वही दोनों जंगली लोग आते हैं जिनके ट्रैप में गेबी फसी थी वो गेबी पर हमला करके उसे यहां आने का कारण पूछते हैं और देखते हैं कि उसके पेर में चोट लगी हुई है इधर विंस्टेन गेबी को ढूडने में लगा हुआ था और उससे जंगल में अजीब अजीब आवाजे आ रही थी जिससे वो बहुत दर जाता है और देखता है कि एक बहुत अजीब सा क्रीचर उसके तरफ आ रहा है और वो उससे भागना की कोशिश करता है फिर सीन यहीं पर कट होता है और हम देखते कि गैबी उन्हीं लोगों के साथ में है वे गैबी का इलाज कर रहे है उस जंगली आदमी का नाम बेरंड़ और उसके बेटे का नाम स्टीफन था ये गैबी को यहाँपर खाना खिलाते हैं जिसके बाद में गैबी सो ज लगे थे फिर यह सी नहीं पर कट होता है और अगले सुबह बैरेंड और स्टीफन गैबी के पेर पर कोई लेप लगा रहे थे स्टीफन उसे पट्टी बानते वक्त उसके पेरों को देखता है और उसे चूने की कोशिश करता है जैसे कि उसने किसी लड़की को पहली बार टच किया हो और फिर वो अपने पिता के साथ में शिकार पर निकल जाता है गैबी अभी बिनीन में थी वो फिर से सपना देखती है कि उसके हाथ से फंगस बाहर आ रही है जिसके बार में गैबी उठकर आग जलाती है ताकि वहाँ से दुआ निकले उर उसे ढूनने वाले लोग वहाँ तक पहुच जाए वो विंस्टन को रेडियो फोन से कम्यूनि सुमर को मारते हैं और उसे मारने पर वो मदर नेचर से माफी मंगते हैं कि वो बस अपनी जरूरतों के लिए उसे खा रहे हैं फिर वो केबिन से निकलता हुआ दुआ देखते हैं और वो तुरंद घर पहुच कर उस आँख को बुजाते हैं और गैबी से कहते हैं कि यहाँ कि प्लांट्स पर रिसर्च करता है और उसकी बीवी एक केमिकल इंजिनर थी जो कि बोन केंसर से 13 साल पहले मर गई वे दोनों आखरी बार इस केविन में मिले थे जहां पर उसे स्टीफन हुआ और वो 13 सालों से यहीं पर है क्योंकि वो यहां पर मदर नेचर से मिल चुका है गैबी को बेरेंड की बातों का विश्वास नहीं होता और बेरेंड उसे उसके पेर का जखम दिखाता है जो कि अब भर चुका था जबकि घाव का इतनी जल्दी भर जाना नामुम्कीन था अब रात होती है और सभी सो रहे थे कि तभी अचानक से कोई चीज गैबी के के लिए आए थे जो किसी को दिखाए नहीं देते यह क्रेचर ना तो सुन सकते थे और नहीं देख सकते थे यह बस आवाजों का पीशा करते हैं गैबी डर के मारे जोर्ट से चिल्ला देती है जिससे कि गैबी के पीछे आते हैं और बेरेंड और स्टीफन उस क्रेचर को अ ये एक तरह की फंगस है जो कि इनसानों के अंदर घुसकर उनके अंगों की जगह ले लेती है और इनमेस से ही एक गौड है जो कि दुनिया का सबसे बड़ा जीव है एक फंगस जो कि इस जंगल के नीचे है और तब से है जब इनसान एक बंदर था और बैरेंड इसी को जिस दिखाती है और स्टीफन पहले बार किसी फोन और फोटो को देखे कर चोक जाता है इस टीफन को गेबी पसंद आने लगी थी लेकिन बेरेंड ये सब देख लेता है और गेबी का फोन फेक देता है क्योंकि वह नहीं चाता था कि स्टीफन बाहरी दुनिया के बारे मे जाने जिसके बार में बेरन और स्टीफन बीच जंगल में जाते हैं और एक बड़े से पेड़ को बेरन एक मास का तुकड़ा आफरिंग के रूप में चाड़ाता है और देखते ही देखते इस मास के तुकड़े में फंगस लग गई थी और फिर बेरन उस पेड़ के अंदर ह अपने आप ठीक होने लगे थे इधर गेबी के हाथ से भी अब फंगस बाहर आ रही थी और बेरेंड उसे वापस शेर छोड़ने वाला था लेकिन उन्हें ये पता था कि गेबी फंगस के चपेड में है और जल्दी ही उसका हाल भी विंस्टन के जैसा होने वाला है अब मारने के लिए कहता है लेकिन गेबी ऐसा नहीं चाहती थी बेरेंड उसे मारने वाला था लेकिन गेबी उसे रोग देती है और विंस्टन खुदी उसके तीर को अपने मूं में लेकर सीर के आर पर घुसा लेता है और मोत की नीन सो जाता है फिर वो क्रेचर्स गेबी की मांगती है लेकिन वो कुछ नहीं गेता और वो उस पेड़ से प्रात्ना करने के लिए निकल जाता है गेबी स्टीफन से उसकी मा की बार में पूछती है और बताता है कि वो जिंदा है और जंगल में रहती है इधर बेरेंड फिर पेड़ के पास जाकर मास आफर करता है ले बेरेंड गेबी से वापस जाने के लिए पूछता है लेकिन गेबी उससे कहती है कि वो वापस नहीं जाना चाती और वो यहीं रुकेगी जिसके बार में स्टीफन उससे तीर चलाना और शिकार करना भी सिकाता है और फिर स्टीफन उसे उस पेड़ के पास ले जाता है जह जिसमें उसने नेचर से अपनी पतनी को जिंदा रखने का सोधा किया था, और स्टीफन उन नोर्स को कभी पढ़ी नहीं सकता था, क्योंकि बेरन ने उसे कभी पढ़ना सिखा ही नहीं. गेबी स्टीफन को अपने साथ में शेहर ले जाने को कहती है, लेकिन बेरन ऐसा नहीं चाता था क्योंकि शेयर की जिन्दगी ने उसकी पत्मी को बस कैंसर दिया और नेचर ने उसे जिन्दगी गेबी यह सब नहीं मानती और फिर रात के समय बेरन और स्टीफन उसे नेचर के दुन्या में ले जाते हैं जहां पर वो खुद नेचर को चू कर देखती है वहाँ पर उसे ब्रेंडन भी दिखता है जो कि उसकी वाइफ यानि की पेड़ के साथ में फिजिकल रिलेशन्शिप बनाता है और स्टीफन गेबी के साथ में और फिर गेबी वहाँ पर ये भी देखती है कि स्टीफन के मुँँ में तीर लगा है और वो मर चुका है गेबी को जब होश आता है तो उसे लगता है कि वो कई दिनों तक भ्योश थी लेकिन असल में वो बस 15 मिनिट के लिए ही भ्योश थी उसे ये पता लग गया था कि जो पेड़ उन्हें बचाता था आफरिंग के बदले वो अब स्टीफन की बली मांग रहा था और ये बात बेरन को भी पता थी अगले दिन गेबी स्टीफन को अपने साथ में शेहर ले जाना चाह रही थी लेकिन बेरन स्टीफन से कहता है कि उसकी माँ उसे यहां से नहीं जाने देगी जिससे सुनने के बाद में स्टीफन वहीं पर रुख जाता है और बेरन उसे अपने साथ में ले जाता है उसकी बली देने के लिए गेबी उसे बचाने जाती है और उसके पीछे कई सारे क्रीचर्स पर जाते है लेकिन गेबी उनसे बचकर बेरेन को तीर मारकर उसे घाल करती है और स्टीफन पहले क्रियेचर को मारता है और फिर अपने पिता को मदर नेचर के हवाले कर देता है जिसके बार में स्टीफन और गेबी दोनों अपने केविन में आते हैं ताकि वो इंफेक्टेट ना हो और फिर अगेन गेबी एक सपना देखती है कि फंगस उसके पेरों के बीच से उसके शेरिल के अंद गुस रही है और हम देखते हैं कि बेरन के उपर भी अब फंगस लग रही थी और वो स्टीफन से खुद को मानने को कहती है जिसके बार में स्टीफन उससे आई लवी बोलकर महां से चला जाता है और हम यह देखते हैं कि गेबी अब पूरी तरह से फंगस की चपेट में है और इन जंगलों में पूरी तरह से समा गई है मुवी के आखरी सीन मे दिखाया जाता है कि स्टीफन एक रिस्टरेंट में कुछ खा रहा था और उसके जाने के बाद में उसके छोड़े हुए खाने में तुरंत फंगस लग जाती है मतलब कि स्टीफन भी अब इंफेक्टेट था और इसी के साथ ये मूवी भी यहीं पर एंड हो जाती है दोस् का इलाज नेचर के पास में था लेकिन उसे इसके बदले स्टीफन की बली चाहिए थी लेकिन बली ना देने के कारण किसी को भी इलाज नहीं मिलता और ये इंफेक्शन बस बढ़ता जाता है आई होप दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगा होगा अगर वीडियो अच